आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सबके साथ बहुत ही कॉमन रेसिपी जो कि सभी के घरों में बनता है, जो कि है बेसन से बनी हुई सेव, जो कि फेस्टिवल पे कभी भी टी टाइम पे आप बनाकर इसे रख सकते हो। फेस्टिवल इसके बगैर तो बिल्कुल ही अधूरा माना जाता है। तो चलिए बिना देर किए इसकी रेसिपी देखते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने दो कप के करीब बेसन लिया है। कोई भी एक मेज़रमेंट सेट कर ले आप, उसी से सारे ingredients की नाप ले। तो मैंने दो कप बेसन लिया है और उसी कप से नाप के दो कप मैंने चावल का आटा ले लिया है, ठीक है। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी का पाउडर जो कि हाफ टी स्पून के करीब है। इसी के साथ डालेंगे one teaspoon red chilli powder, तीखा जैसा आपको पसंद हो। इसी के साथ अजवाइन एक टीस्पून, इसी के साथ तीन चौथाई नमक, नमक अपने स्वाद अनुसार, और इसी के साथ जीरा पाउडर हाफ टी स्पून के करीब और हींग हाफ टी स्पून। तो अजवाइन और हींग ज़रूर और ज़रूर से ही डाला करिए जब भी बेसन की कोई भी रेसिपी अगर आप नमकीन बना रहे हो तो। और ये सारे ingredients डाल के एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, ठीक है, जिससे कि नमक, हल्दी, मिर्च सब मिक्स हो जाए। इसके बाद हम इसमें दो बड़े चम्मच भर के डालेंगे तेल। अगर आपको तेल यूज़ करना हो तेल डालिए, नहीं तो घी से इसका मोयन लगा लीजिए। और इन सबको डाल के अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल हमारा जो इसका आटा है बिल्कुल ऐसा भुरभुरा या क्रम्बल टाइप का दिखना चाहिए, इतना अच्छा मोयन डलना चाहिए, तभी ये क्रिस्प और सॉफ्ट बनकर तैयार होगा। ये देखिए हमारा आटा कितना क्रम्बल दिख रहा है, एकदम भुरभुरा। अब इसके बाद हम इसमें पानी थोड़ा-थोड़ा डालकर एक सॉफ्ट डो सा हम तैयार करेंगे। एक बार अगर पानी डाल देंगे तो हो सकता है आटा हमारा गीला हो जाए, इसलिए थोड़ा-थोड़ा डालकर हम इसका सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। और बेसन है तो थोड़ा हाथ चिपचिपाता है तो टेंशन की कोई बात नहीं है, आराम से थोड़ा-थोड़ा पानी लेके आटा लगा लीजिए। हाथ चिपचिप हो तो थोड़ा सा बीच-बीच में हाथ पे तेल भी लगा के और इसको हाँ, सॉफ्ट डो लगा के हमने तैयार कर लिया। अब बेसन का सेव बनाने के लिए इस तरह का सांचा लेंगे, उसको भी हम तेल से थोड़ा ग्रीस कर लेते हैं, जिससे कि जब हम बनाएंगे तो सांचे में भी चिपकेगा नहीं, ठीक है। अब उसके बाद तेल लगा हुआ हाथ को हम एक लॉग टाइप का बना लेंगे इसमें, और इस तरह से देखिए जब मैंने तेल डाला तो बिल्कुल नहीं चिपक रहा है ना, तो इस तरह से लगा लगा के लॉग बना के और अपने सांचे में हम अपना ये सेव का जो बैटर है भर लेंगे। अब सांचा का मुंह हम बंद कर देते हैं। अब यहाँ पे कढ़ाई में तेल डाल के मैंने गरम कर लिया है। तेल थोड़ा अच्छा गरम हो, जब गरम हो जाए तो फ्लेम को मीडियम पे कर दीजिए और इसके बाद सांचा से घुमाते हुए इसको आप डालते हुए सेव को बनाकर तैयार कीजिए और इसको डाल के दो से तीन मिनट तक इसी तरह छोड़ दीजिए, बिल्कुल इसको हाथ मत लगाइए। इसके बाद आप देखेंगे सारे बबल्स जब शांत हो जाएगा ना, तब इसको फ्लिप कीजिए। इसका बाद इसको दो से तीन मिनट बाद अलट पलट अलट पलट करके इसको पाँच से छः मिनट में अच्छे से सिक जाएगा। तो ये हम मोटे वाले सेव बना रहे हैं। तो इस तरह से हमने दो कप बेसन, दो कप चावल से एक केजी के करीब ये इतने सारे सेव बना के हमने रेडी कर लिया। ये इतना क्रिस्प और इतना क्रंची बनकर तैयार हो जाता है, जिसे देखते ही देखें फटाफट ये बनकर तैयार हो जाता है। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आई तो प्लीज़ लाइक और कमेंट ज़रूर करिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर कीजिए। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।